Cases find the coordinates of the foot of the perpendicular drawn from the origin. और हमारे पास प्लेन दिया हुआ है two x plus three y plus four z minus twelve equal to zero. अब ना ध्यान से समझना, सबसे पहले ना मैं ये प्लेन ड्रॉ कर रहा हूँ, मैं फिर क्वेश्चन समझाता हूँ है क्या क्वेश्चन। मान लो ये प्लेन है हमारे पास two x plus three y plus four z minus twelve equal to zero, ठीक है। अब देखो ये कहता है find the coordinates of the foot of the perpendicular drawn from the origin. मान लो ये पॉइंट है ओरिजिन, इसको नाम रखते हैं ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। हमने यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, ये परपेंडिकुलर मैंने ड्रॉ किया, हमें इस, ये मान लो एम है, हमें एम फाइंड करना है। इसने क्या बोला, find the coordinates of the foot of the perpendicular, तो यही फुट है ना, तो हमें ये निकालना है एम, क्या निकालना है एम, ठीक है। तो एम के हम वर्टिसेस रख लेते हैं एक्स वाई जेड, ठीक है। तो देखो इसमें ना मैं फर्स्ट पार्ट में पूरी लैंग्वेज लिख देता हूँ, लेकिन जो बाकी पार्ट है ना उसमें मैं लैंग्वेज नहीं लिखूंगा, डायरेक्टली करूंगा, ठीक है। Let M be the foot of the perpendicular, ठीक है। अब मैं आपको सबसे आसान तरीका बताता हूँ क्या करना है, मैं आपको पहले रफली बताता हूँ। हम ना सब ये ओ एम आपको क्या दिख रही है, ये ओ एम एक लाइन है, है ना लाइन, तो मैं इस लाइन की इक्वेशन निकालूंगा। अब आपको पता है लाइन की इक्वेशन क्या होती है, लाइन की इक्वेशन होती है ये, ये आपने सेकेंड एक्सरसाइज में पढ़ी है, यही होती है ना लाइन की equation. X one Y one Z one जो है ना वो है ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो मतलब ये हो जाएगा ज़ीरो, ये हो जाएगा ज़ीरो और ये हो जाएगा ज़ीरो, है ना। अब रह गया A B C, A B C क्या होंगे, देखो ये लाइन इस प्लेन के परपेंडिकुलर है। अभी मैंने आपको ना angle between line and plane पढ़ाया है ना, तो मैंने बताया था अगर लाइन प्लेन के परपेंडिकुलर हो तो क्या हो जाता है, उस केस में A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. इसका मतलब होता है कि जो डायरेक्शन रेशियो इसकी है ना वो इसकी हो जाएगी, इसकी डायरेक्शन रेशियोज हैं टू थ्री फोर, तो इसकी भी डायरेक्शन रेशियोज हो जाएंगी टू थ्री फोर, मतलब ए बी सी हो जाएगा टू थ्री फोर, ठीक है। फिर अगला स्टेप क्या करेंगे, इसके बाद आगे मैं आपको बताता हूँ। अब मैं दोबारा बताता हूँ। सबसे पहले ये प्लेन लिखो, गिवन इक्वेशन ऑफ प्लेन, वो दिया हमारे पास two x plus three y plus four z minus twelve equal to zero. इसको लो फर्स्ट, ठीक है। अब ध्यान से समझते जाना, इतना मुश्किल नहीं है, बस थोड़ा सा ध्यान देना। Direction ratio of plane first, इसकी डायरेक्शन रेशियो क्या हो जाएगी, टू थ्री फोर, ठीक है। अब ये प्लेन इसके, ये लाइन, सॉरी लाइन इस प्लेन के परपेंडिकुलर है। Since line O M is perpendicular to, is perpendicular to plane first, है ना। तो जो डायरेक्शन रेशियो याद रखो, अगर लाइन प्लेन के परपेंडिकुलर होता है तो दोनों की डायरेक्शन रेशियो सेम हो जाती है। तो लाइन की डायरेक्शन रेशियो भी क्या हो जाएगी, टू थ्री फोर, क्या हो जाएगी, टू थ्री फोर। अब हम निकालेंगे इक्वेशन किसकी, ओ एम की। Let the equation of O M, वो क्या होगी, x minus x one upon a, y minus y one, y minus y one upon b, z minus z one upon c, यही होती है ना। अब x one y one z one मैंने आपको क्या बताया था, ये पॉइंट होता है x one y one z one, x one y one z one हो गया पॉइंट, तो ओ एम पे पॉइंट है जीरो जीरो जीरो, तो मैंने x one y one z one की वैल्यू डाल दी। अब आ जाओ A B C, A B C होती है डायरेक्शन रेशियोज, तो डायरेक्शन रेशियो देखो ओ एम की क्या है, टू थ्री फोर, वो यहाँ लिख दो, ठीक है। अब आप इसको इक्वल टू लैम्डा लिखो, ठीक है। इसको भूल जाओ, इस सबको भूल जाओ, इसको छोड़ दो। आपको देखो एक्स क्या दिख रहा है, एक्स दिख रहा है ना टू लैम्डा। अगर मैं इस टू को इधर ले जाऊं, यहाँ देखो इसको छोड़ रहा हूं मैं, तो एक्स कितना हो जाएगा टू लैम्डा, है ना। इसी तरह अब इसको छोड़ दो, इसको और इसको कंपेयर करना, ठीक है। ये मैं इसको छुपा रहा हूँ, तो वाई थ्री को उस तरफ ले जाओ, वाई कितना हो जाएगा थ्री लैम्डा। अब आप इसको और इसको कंपेयर करो, इन सबको भूल जाओ, तो ये कितना हो जाएगा, z हो जाएगा फोर लैम्डा, ठीक है। हमें निकालना है एम पॉइंट, क्या निकालना है, एम पॉइंट, मतलब हमें निकालना है एक्स वाई जेड। देखो एक्स वाई जेड तो निकल गया, लेकिन इन टर्म्स ऑफ लैम्डा। अब हमें लैम्डा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, तो हम क्या करेंगे, एक्स वाई इसको लो पूरे को सेकंड, एक्स वाई जेड की वैल्यू डालेंगे फर्स्ट में, वहां से लैम्डा की वैल्यू निकलेगी, लैम्डा की वैल्यू यहाँ डालेंगे तो क्वेश्चन खत्म, ठीक है। तो देखो <clears throat> सेकंड की वैल्यू हम किस में डाल रहे हैं, फर्स्ट में। तो आपके पास है सबसे पहले two x, two x, x की जगह टू लैम्डा, फिर three y plus four z, y की जगह थ्री लैम्डा, फिर फोर जेड, जेड की जगह फोर लैम्डा और minus twelve equal to zero, ठीक है। अब इसको सॉल्व करो, फोर लैम्डा <clears throat> नाइन लैम्डा, ये लैम्डा है यार, sixteen lambda minus twelve equal to zero. इस ट्वेल्व को इधर ले आओ और इनको प्लस करो, thirteen thirteen plus sixteen twenty nine lambda equal to twelve, तो लैम्डा आ जाएगा ट्वेल्व बाई ट्वेंटी नाइन। अब आपने लैम्डा की वैल्यू यहाँ डालनी है, two into twelve by twenty nine, twenty four by twenty nine. फिर वाई की वैल्यू यहाँ डालनी है लैम्डा की, twelve into three thirty six by twenty nine. फिर यहाँ डालनी है जेड की value four into twelve forty eight by twenty nine. तो hence foot of the perpendicular आ जाएगा M twenty four by twenty nine, thirty six by twenty nine और forty eight by twenty nine. ठीक है, अब बाकी जो तीन पार्ट है ना, तो मैं आपको वो शॉर्ट में बताऊंगा। आपको एक पार्ट तो समझ आ गया ना, तो बाकी पार्ट मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर का first part complete. Question number four का सेकंड पार्ट है three y plus four z minus six equal to zero. तो सेम जैसे हमने फर्स्ट पार्ट किया ना, अब मैं आपको डायरेक्टली बताऊंगा, लेकिन आपने पेपर में लैंग्वेज लिखनी है, लैंग्वेज के नंबर होते हैं, ठीक है, डायरेक्टली पेपर में आप सॉल्व करके नहीं आ सकते। तो यहाँ पे पॉइंट था ओरिजिन, तो ये हो जाएगा एम। ठीक है, तो सबसे पहले इसको आप लिखो, इसको मैं लिख रहा हूँ zero x three y plus four z minus six equal to zero. ठीक है, इसकी डायरेक्शन रेशियोज हो जाएंगी ज़ीरो थ्री फोर। अब मैं डायरेक्टली करूँगा, ठीक है, इसकी भी ज़ीरो थ्री फोर हो जाएगी, आपको पता है क्यों, क्योंकि मैंने पहले वाले पार्ट में बताया हुआ है। अब लाइन ओ एम की equation, equation of O M क्या फॉर्मूला बनेगा, x minus zero upon zero, y minus zero upon three, z minus zero upon four, और इसको इक्वल टू लैम्डा करो। अब इसको छोड़ दो, इनको भूल जाओ दोनों को। एक्स देखो कितना आएगा, ये ज़ीरो इधर चला जाएगा ना, आपको सिर्फ इसको इसको कंपेयर करना है, तो एक्स आएगा ज़ीरो लैम्डा, वो ज़ीरो हो गया। अब इसको भूल जाओ, इसको और इसको कंपेयर करो, थ्री इधर चला जाएगा। मतलब मैं ऐसा करता हूँ, अगर आपको नहीं समझ आ रही देखो, इसको ना मैं इधर लेके जाता हूँ, तो y हो जाता है थ्री लैम्डा, इसी तरह z आ जाएगा फोर लैम्डा। ठीक है, अब ये तीनों वैल्यूज आपको इसमें डालनी है। ठीक है, यहाँ पे x तो नहीं है, सिर्फ y और z की वैल्यू डाल दो।
थ्री वाई, वाई की वैल्यू थ्री लैम्डा, फिर four z minus six equal to zero, यहाँ पे जेड की वैल्यू फोर लैम्डा और सिक्स, इसको सॉल्व करो nine plus sixteen twenty five lambda equal to six, lambda equal to six by twenty five. तो एम आ जाएगा पहला ज़ीरो, यहाँ पे डालो लैम्डा की value three into six eighteen by twenty five, और यहाँ पे फोर लैम्डा की value four into six twenty four by twenty five. ये हो गया हमारा सेकंड पार्ट भी कंप्लीट। ऐसे ही मैं जल्दी से थर्ड और फोर्थ भी निकाल देता हूँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ का थर्ड पार्ट है x plus y plus z equal to one. तो ये प्लेन ले लो, ये ओरिजिन ले लो और ये ओ एम ले लो, ठीक है। इसकी डायरेक्शन रेशियो क्या होगी, वन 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 है यहाँ पे, तो इसकी भी वन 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 हो जाएगी। इक्वेशन निकालो, x minus zero upon one, y minus zero upon one, z minus zero upon one. इसको इसको कंपेयर करो, x हो गया लैम्डा, वाई हो जाएगा लैम्डा और z हो जाएगा लैम्डा। अब ये तीनों वैल्यूज इसमें डालो, lambda plus lambda plus lambda, तो ये बनेगा three lambda equal to one, lambda equal to one by three. तो एम आ जाएगा, यहाँ पे एक्स की लैम्डा की value one by three, x हो गया वन बाई थ्री, यहाँ पे वन बाई थ्री और यहाँ पे वन बाई थ्री। तो ये हो गया हमारा फोर्थ का थर्ड पार्ट भी कंप्लीट। अब हम लास्ट पार्ट करेंगे, fifth part. Question number fourth का लास्ट पार्ट है five y plus eight equal to zero. इसको आप ऐसे लिख दो, zero x plus five y plus zero z plus eight equal to zero. ये बनाओ प्लेन, ठीक है, और यहाँ पे एक ओरिजिन बनाओ और यहाँ से एम, ठीक है। तो इसकी डायरेक्शन रेशियो क्या हो जाएगी, ज़ीरो फाइव ज़ीरो, तो इसकी भी ज़ीरो फाइव ज़ीरो। निकालो इक्वेशन, इक्वेशन किसकी निकाल रहे हैं, ओ एम की। X minus zero upon zero, y minus zero upon five, z minus zero upon zero. इसको इक्वल टू लैम्डा करो, तो इसको इसको कंपेयर करो, इसको इसको, तो ये हो जाएगा x equal to zero lambda zero, y हो जाएगा फाइव लैम्डा और z हो जाएगा ज़ीरो लैम्डा ज़ीरो, ठीक है। अब क्या करो, ये वैल्यूज इसमें डालो फर्स्ट में, सिर्फ आपको y की वैल्यू डालनी है बस, five into five lambda plus eight equal to zero, तो लैम्डा आ जाएगा minus eight by twenty five, तो हेंस एम आ गया ज़ीरो, यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू डालो फाइव एट ज़ा फोर्टी अपॉन ट्वेंटी फाइव, फिर जेड की वैल्यू ज़ीरो। तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट।
इसको ना काट लेना, ये फाइव के टेबल से कटेगा एट और फाइव, तो zero minus eight by five zero, तो ये आया कंप्लीट आंसर।